हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है srgtuition की एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम biotechnology principle and process के हमारे जो थ्री मार्क्स एंड फाइव मार्क्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको हम डिस्कस करने वाले हैं। ये जो क्वेश्चन है लास्ट टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं और इनका मेन मोटिव चैप्टर का रिवीजन कराना है। सो, अगर आपको ऐसी और भी वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक देना, क्योंकि आपका हर एक जो लाइक है वो हमें एनर्जी देता है और इंस्पायर करता है कि हम ऐसे और भी वीडियोस को बनाएं। सो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा क्वेश्चन आता है explain the work carried out by Stanley Cohen and Herbert Boyer that contribute immensely in biotechnology. आपको बताना है कि स्टैनले कोहान और हार्बर्ट बॉयर ने ऐसा क्या काम करा जिसने biotechnology में बूस्ट ला दिया। सो, इन्होंने क्या करा था, सबसे पहला रिकॉम्बिनेंट डीएनए या फिर जो आरडीएनए जिसे हम कहते हैं, उन्होंने उसको सबसे पहले किसने बनाया था, Herbert Boyer and Stanley Cohen ने। इन्होंने क्या करा, एक हमारा बैक्टीरिया होता है जिसका नाम होता है सैल्मोनेला टाइफीमीरियम, उसके प्लाज्मिड से इन्होंने एक डीएनए के पीस को कट करा और ये जो डीएनए है ये कंसिस्ट करता था या कैरी करता था एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन। अब ये जो डीएनए जिसे इन्होंने कट करा उस डीएनए को इन्होंने लिंक करा वेक्टर डीएनए से। वेक्टर डीएनए हमारा कुछ भी हो सकता है, अभी आप चैप्टर में पढ़ेंगे ज़्यादातर जो हम वेक्टर यूज करते हैं वो होता है पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू। सो उन्होंने क्या करा, जो भी हमारा फॉरेन डीएनए था या जो भी हमारा डिजायर्ड डीएनए था उसे लिंक करा वेक्टर डीएनए के साथ with the help of enzyme DNA ligase. अब ये जो नया डीएनए बना जिसमें हमारा कौन सा था, फॉरेन डीएनए भी था वेक्टर डीएनए भी था। New form DNA contain foreign DNA and vector DNA is called rDNA. और ये जो नया डीएनए बना जो क्या करता है, वेक्टर डीएनए को भी कंसिस्ट करता है, फॉरेन डीएनए को भी कंसिस्ट करता है, इसे हम बोलते हैं आरडीएनए। और इस आरडीएनए को ट्रांसफर कर दिया गया एसेशिया कोलाई में, जो हमारी क्या है, होस्ट सेल है। सो ये Herbert Boyer and Stanley Cohen का काम था biotechnology के फील्ड में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, why must a cell be made competent in biotechnology experiment, how does calcium ion help in doing so. किसी भी biotechnology के एक्सपेरिमेंट में किसी भी सेल को कॉम्पिटेंट क्यों बनाना होता है और इसमें कैल्शियम हमारी क्या मदद करता है। बी क्वेश्चन पूछा गया इसी में, state the role of biolistic gun in biotechnology experiment. Biolistic gun का क्या रोल होता है किसी भी biotechnology एक्सपेरिमेंट में। तो सबसे पहले हम ए क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। Because DNA is hydrophilic molecule, क्योंकि डीएनए एक हाइड्रोफिलिक मॉलिक्यूल है, इसकी वजह से क्या होता है, वो जो सेल की मेम्ब्रेन है उसे पास नहीं कर पाता। तो अब हमें क्या करना है, जो भी हमारा डीएनए है उसे सेल के अंदर, मीन्स जो भी हमारा आरडीएनए है उसे हमें सेल के अंदर इंट्रोड्यूस कराना है। सो इस चीज़ के लिए हम क्या करते हैं, किसी भी सेल को या किसी भी होस्ट सेल को कॉम्पिटेंट बनाते हैं। अब इसमें हमारी कैल्शियम क्या मदद करता है, कैल्शियम जो है वो हमारी एफिशिएंसी को बढ़ाता है। मीन्स जो भी हमारी आरडीएनए की एफिशिएंसी है किसी भी सेल के अंदर एंटर करने की, उसको बढ़ाता है। अब हमारा आता है बायोलिस्टिक गन, यानी बी पॉइंट जो हमारा आंसर था।
It is mean of introducing R D N A into host cell. Biolistic gun एक हमारा तरीका है जिससे हम क्या करते हैं, आर डी एन ए को इंट्रोड्यूस करते हैं बैक्टीरियल सेल में या फिर होस्ट सेल में। This method involve bombardment of cell with high velocity microprojectile coated with DNA. इसमें हम क्या करते हैं, जो भी हमारा डिजायर्ड डीएनए है या फिर जो भी हमारा आर डीएनए है उसे हम कोट करते हैं किसके ऊपर, किसी भी मैटर के ऊपर। मोस्टली हम गोल्ड को प्रीफर करते हैं, गोल्ड के पार्टिकल्स के ऊपर हम क्या करते हैं, डीएनए को कोट करते हैं और उसको जो भी हमारी टारगेट सेल है, मीन्स जिसमें भी हमें उसे एज अ होस्ट इंट्रोड्यूस कराना है किसी भी होस्ट सेल में, उस पर बॉम्बार्डमेंट यानी उस पर जैसे गोलियाँ चलती हैं उस तरीके से हम उस पर बौछार करते हैं। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है explain the role of following in biotechnology. आपको टर्म्स दी जाएँगे, आपको बताना है कि उनका biotechnology में क्या यूज है। सबसे पहला आता है रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज का क्या रोल है, ये क्या करता है बेसिकली जो भी हमारा डिजायर डीएनए है उसे पूरी डीएनए की चेन में से काटने में हेल्प करता है। आल्सो कॉल्ड मॉलिक्यूलर सीजर, इसे हम मॉलिक्यूलर सीजर भी कहते हैं। They are use to cut strand of DNA. ये क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए एक पूरी डीएनए की चेन है, उसमें से जो भी हमारा डिजायर डीएनए है, ठीक है, उस सीक्वेंस को काटने में हेल्प करता है। They recognise the base sequence at palindromic site. जो भी पैलिंड्रोमिक साइट होती है वहां पे वो अपनी रिकॉग्नाइजेशन साइट को आइडेंटिफाई करता है यानी पहचानता है एंड उस पर फिर वो क्या करता है, कट करता है। इसके बाद हमारा आता है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। इसका क्या यूज होता है biotechnology में, इसे यूज करा जाता है मीन्स जब हम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से डीएनए को कट करते हैं तो वहाँ पे डीएनए फ्रेगमेंट्स बनते हैं, तो उन डीएनए फ्रेगमेंट्स को उनकी लेंथ के हिसाब से या फिर उनके साइज के हिसाब से एक दूसरे से अलग जब हमें करना होता है तो उस चीज में हम यूज करते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का। नेक्स्ट हमारा आता है selectable marker in PBR 322। PBR 322 हमारा एक आर्टिफिशियल क्या होता है, वेक्टर होता है, उसमें सिलेक्टेबल मार्कर का क्या यूज होता है। सो देखिए, सिलेक्टेबल मार्कर किसी भी में भी, किसी भी चीज में हो, उसका एक ही रोल होता है कि वो आइडेंटिफाई करे कि जो होस्ट सेल है उसने वेक्टर को कंसिस्ट या कंटेन करा है या नहीं करा। मीन्स उनका जो मेन काम होता है वो ये होता है कि वो ट्रांसफॉर्मेंट को नॉन ट्रांसफॉर्मेंट से अलग करने में हेल्प करें। इसके बाद हम आते हैं 5 मार्क्स के क्वेश्चन पे। Illustrate the recognition sequence of E core one and mention what such sequence are called. आपको ई कोर वन का रिकॉग्नाइजेशन साइट बताना है और बताना है कि ऐसे सीक्वेंसेस को हम क्या कहते हैं। तो देखिए, जब हमने 1 मार्क्स के क्वेश्चन पढ़े थे तो उसमें मैंने ई कोर वन का सीक्वेंस बताया था, क्या होता है, G double A double T C, ठीक है। How does restriction endonuclease act on a DNA molecule, B question पूछा गया है कि वो किस तरीके से काम करता है। सो, सबसे पहले रिकॉग्निशन साइट बता दीजिए ई कोर वन का क्या है, G double A double T आएगा यहाँ पे, ठीक है, double T C. In DNA duplex यानी जो भी डीएनए के डबल स्ट्रैंड है, and cut it strand between G and A, और वो क्या करते हैं जी एंड ई के बीच में, जी एंड ए के बीच में अपने सो रिकॉग्नाइजेशन सीक्वेंस क्या होता है इकोर वन का? G double A double T C. अब ये कट क्या कर, कैसे करता है? ये ग्वानिन और एडेनिन के बीच में अपने कट लगाता है। जैसे यहाँ पे जी ए ए टी टी सी है तो वो क्या करेगा, ग्वानिन और एडेनिन के बीच में अपना कट लगाएगा। इसी तरीके से जो हमारा दूसरा स्ट्रैंड होगा जैसे ये, तो यहाँ पे भी क्या करेगा, इस स्ट्रैंड पे भी ए और जी के बीच में कट लगाएगा। तो ये उसका रिकॉग्नाइजेशन साइट होता है। Such sequence are called palindromic sequence, और ऐसे सीक्वेंसेस को हम कहते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होते क्या हैं? Base pair sequence that are same when readed forward और बैकवर्ड डायरेक्शन। डीएनए में बेस पेयर्स का वो सीक्वेंस जो सेम होता है, चाहे हम उसे फॉरवर्ड डायरेक्शन में पढ़े या बैकवर्ड डायरेक्शन में पढ़े। जैसे आप यहाँ पे देखिए, चाहे आप जी डबल ए टी सी पढ़िए चाहे जी डबल ए टी सी पढ़िए, दोनों में क्या है, जी क्या है, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस की तरह एक्ट कर रहा है। क्योंकि आप फाइव डैश टू थ्री डैश की डायरेक्शन में पढ़ रहे हैं तो भी जी ए ए टी टी सी आ रहा है, और थ्री डैश टू फाइव की में पढ़ रहे हैं तो भी जी double A double T C आ रहा है। अब रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस काम कैसे करता है? Restriction endonuclease recognise palindromic sequence in DNA. DNA में पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को पहचानता है और उनमें कट लगाता है। Restriction enzyme cut the DNA at a little away from centre. ये सेंटर से थोड़ा हट के कट को लगाता है, but between same two bases of opposite strand, लेकिन दो अपोजिट स्ट्रैंड के सेम बेसिस में लगाता है। जैसे ए एंड जी के बीच में कट लगाएगा, ऊपर के स्ट्रैंड में भी और नीचे के स्ट्रैंड में भी, ठीक है। एंड प्रोड्यूस स्टिकी एंड, और स्टिकी एंड्स को प्रोड्यूस करता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, explain how to find whether an E coli bacterium transform और not when a rDNA bearing ampicillin resistance gene is transfer into it. आपको बताना है कि हम कैसे पता लगाएँगे कि एक जो एसेशिया कोलाई है बैक्टीरियम वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है, यानी उसमें चेंजेस आ रहे हैं जब हम उसमें एक आरडीएनए को इंट्रोड्यूस करते हैं जो एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन को कैरी करता है। बी पार्ट पूछा गया है, what does the ampicillin resistance gene act as in the above cases, और इनमें एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन क्या काम करता है। सो, सबसे पहले हम इसे स्टार्टिंग से डिस्कस करते हैं कि ये होता क्या है। मीन्स यहाँ पे आपको ट्रांसफॉर्मेंट में से नॉन ट्रांसफॉर्मेंट अलग करने हैं। सो, ये होता कैसे है इस चीज को समझते हैं, और ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसे समझिए। We can ligate a foreign DNA at BAM H one site of tetracycline resistance gene in vector PBR three twenty two. हम क्या करते हैं, वेक्टर पीबीआर थ्री ट्वेंटी टू में टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन जो होता है वहां पे बाम एच वन से कट लगवा के वहाँ पे अपना डिजायर डीएनए छोड़ते हैं या डिजायर डीएनए को वहाँ पे अटैच करते हैं। रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड, अब देखिए वेक्टर पीबीआर में क्या है, वेक्टर डीएनए भी है और डिजायर डीएनए भी है, तो अब उसे हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड, ठीक है। Recombinant plasmid will lose tetracycline resistance due to insertion of foreign DNA. अब देखिए रेजिस्टेंस जो मान लीजिए टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन था, ठीक है, वहाँ पे आके फॉरेन डीएनए अटैच हो गया, तो अब जो हमारा टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन है वो काम करना बंद कर देगा। एग्जाम्पल दूँ तो मान लीजिए आपने किसी के हाथ में बंदूक दी, ठीक है, लेकिन उस बंदूक में से सारी, एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपने किसी एक इंसान को एक बंदूक दी, ठीक है, और उसके दो, दोनों हाथों को फेविक्विक से चिपका दिया, तो फेविक्विक का मजबूत एग्जाम्पल से हम समझते हैं, मान लीजिए आपने किसी एक व्यक्ति को या किसी एक इंसान को गन दी और उसके दोनों हाथों को आपने क्या करा, फेविक्विक से चिपका दिया, तो फेविक्विक का मजबूत जोर पानी में भी नहीं छूटता, तो ऐसे कंडीशंस में वो गन नहीं चला पाएगा, तो उसके हाथ में गन देने का कुछ फायदा नहीं है। इसी तरीके से जब रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड में जो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन था उसमें हमने जब क्या करा, डिजायर्ड डीएनए को इंट्रोड्यूस कर दिया, तो वहाँ पे अब टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन भी काम नहीं करेगा, और इस चीज को हम बोलते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। इंसर्शनल इनएक्टिवेशन क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे फॉरेन डीएनए को इंसर्ट करने की वजह से टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन क्या हो गया, इनएक्टिव हो गया, ठीक है, इसलिए इस चीज को क्या बोलते हैं, insertional inactivation. Bacterial cell containing such rDNA grow on ampicillin medium but do not grow on tetracycline. अब ऐसी बैक्टीरियल सेल जिसमें हमने क्या करा, आरडीएनए को इंट्रोड्यूस करा, तो आरडीएनए में देखिए क्या है, आरडीएनए में क्या है, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन नहीं है, ठीक है, क्या है, नहीं है, तो वो टेट्रासाइक्लिन पे ग्रो नहीं करेगी, क्योंकि टेट्रासाइक्लिन क्या है, एंटीबायोटिक है। तो जब इस आरडीएनए के पास टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन नहीं है तो टेट्रासाइक्लिन की प्रेजेंस में वो ग्रो नहीं करेगा, ठीक है, लेकिन एम्पिसिलिन मीडियम की प्रेजेंस में ग्रो करेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन है, जैसे क्वेश्चन में बताया गया था। तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि कौन सी बैक्टीरियल सेल ट्रांसफॉर्मेंट है, मीन्स वो चेंजेस, वो ट्रांसफॉर्म हो रही है आरडीएनए के इंट्रोड्यूस होने की वजह से। अब देखिए जो हमारी बैक्टीरियल सेल थी जो एम्पिसिलिन पे ग्रो कर रही थी, उन्हें अब हम ट्रांसफर कर देंगे टेट्रासाइक्लिन वाले किस पे, मीडियम पे। तो टेट्रासाइक्लिन वाले पे ट्रांसफॉर्मेंट तो हमारी क्या करेंगी, ग्रो नहीं करेंगी, लेकिन जो हमारी नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल होंगी, कौन सी सेल होंगी, नॉन रिकॉम्बिनेंट, यहाँ पे ये चीज ध्यान से देखना, नॉन, नॉन रिकॉम्बिनेंट बोला है मैंने, नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल जो होंगी वो टेट्रासाइक्लिन पे ग्रो करेंगी। क्यों? क्योंकि उनके अंदर जो हमारा डिजायर्ड डीएनए है उसका इंसर्शन अच्छे से नहीं हुआ है, इसीलिए वो आरडीएनए बना ही नहीं है। तो जो आरडीएनए बना ही नहीं है उसे हम क्या कहेंगे, नॉन रिकॉम्बिनेंट। तो इसीलिए क्या होगा, जो सेल एम्पिसिलिन पे ग्रो करेंगी और टेट्रासाइक्लिन पे ग्रो नहीं करेंगी वो बैक्टीरियल सेल हमारी क्या है, ट्रांसफॉर्मेंट। और वो सेल जो हमारी एम्पिसिलिन पे भी ग्रो करेंगी और टेट्रासाइक्लिन पे भी ग्रो करेंगी वो हमारी क्या है, non recombinant cell. Hence we can easily select transformant from non transformant and recombinant from non recombinant. तो इस तरीके से हम ट्रांसफॉर्मेंट सेल को इजीली अलग कर लेंगे नॉन ट्रांसफॉर्मेंट सेल से और रिकॉम्बिनेंट सेल को इजीली अलग कर लेंगे नॉन रिकॉम्बिनेंट सेल से। इसके बाद आता है एम्पिसिलिन का यहाँ पे क्या रोल था। Ampicillin resistance gene act as selectable marker for selection of transformant from non transformant. Ampicillin resistance gene क्या है, एज अ सिलेक्टेबल मार्कर अपने आप को सिलेक्टेबल मार्कर एज अ हमें हेल्प करता है ताकि हम ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को अलग कर सके। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, with the help of a diagram show different step in the formation of rDNA by the action of restriction endonuclease enzyme E core one. E core one restriction enzyme का यूज करके किस तरीके से आरडीएनए का फॉर्मेशन होता है ये आपको बताना है, लेकिन डायग्राम की मदद से। बी क्वेश्चन पूछा गया है, name the technique that is use for separating the fragments of DNA cut by restriction endonuclease. ऐसी टेक्निक का नाम बताना है और उसे एक्सप्लेन करना है जो डीएनए फ्रेगमेंट्स के सेपरेशन में हेल्प करती है। सो, ये दोनों ही क्वेश्चन मैं आपको एनसीईआरटी के थ्रू समझाने वाला हूँ। सो, देखिए, पहले आप पॉइंट में क्या करेंगे, जो हमें एनसीईआरटी में डायग्राम दे रखा है ये वाला, आपको यही डायग्राम बना के आना है पेपर में। देखिए यहाँ पे लिखा भी गया है, steps in the formation of recombinant DNA by action of restriction endonuclease enzyme E core one. ठीक है, सो ये आपको कंप्लीटली बनाना आना चाहिए। और जब मैंने इंपॉर्टेंट डायग्राम्स की बात करी थी तो उसमें भी मैंने बताया था कि ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, तो इसे अच्छे से प्रिपेयर करना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन जो था उसमें कि टेक्निक का नाम बताना है जिससे हम क्या करें, डीएनए फ्रेगमेंट्स को अलग कर सके। तो नेम है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस एंड इसके जो भी आप जो भी इसका प्रोसीजर है उसे भी पढ़ लेना। कई बार क्या होता है डायरेक्टली पूछ लेता है एक्सप्लेन जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, तो उसमें भी आपको ये हेल्प करेगा। सो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी है एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।